गुड मॉर्निंग बच्चों LD head और ketone बनाने की जो common वीधियां थी common methods थे उनके बारे में हम बात कर चुके हैं आज की इस class में हम बात करेंगे कि कुछ ऐसे methods जिनसे केवल LD head formation कर सकते हैं या ketone form कर सकते हैं तो उनहीं के बारे में आज के session में हम बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे way methods जिनसे केवल LD head form किया जा सकता है only four LD heights only four LD heights ठीक है LD heads बनाने के लिए यहाँ पर हम दो named reaction के बारे में बात करेंगे very very most important reaction है सबसे पहले हम बात करेंगे rosen mund या mund reduction rosen mund reduction rosen mund up chain rosen mund up chain इसके बारे में हम बात करेंगे क्या होता है देखिए सबसे पहले आप इसकी basic theme ध्यान में रखिए इस reduction में हम काम में लेंगे acid acid chloride और इसका हम reduction कराएंगे means hydrogen से reaction कराएंगे किसकी प्रेजेंस में palladium और barium sulfate की प्रेजेंस में और product हमारा बनेगा LD hyde यानि acid chloride का reduction palladium और barium sulfate से कराने पर LD हाइड का निर्माण होता है इसे rosen mund reduction कहते है acid chloride palladium और barium sulfate से reduce होकर LD हाइड का निर्माण करते है इसी reaction को rosen mund reduction rosen mund up chain कहते है इसके द्वारा आप aliphatic और aromatic दोनो परकार के LD हाइड फोर्म कर सकते है तो सबसे पहले अपन बात करते है अपने एक्जाम्पल में क्या ले ले aliphatic aliphatic में हमने यहाँ पे ले लिया ethenoil chloride reactant क्या है हमारा ethenoil chloride और इस ethenoil chloride का आप क्या करवा रहे हैं अपचेयन करवा रहे हैं किससे palladium और barium sulfate से ठीक है ओके यहाँ पे देखिएगा क्या होता है हमारा acid chloride reaction किससे होगी hydrogen के साथ में ओके अब देखें यहाँ पे क्या होगा यहाँ से CL CL की nature कैसी है electronegative CL बाहर निकल रहा है electronegative का बाहर निकलना क्या कहलाता है reduction क्या कहलाता है reduction CL की जगह पर आ रहा कोन है hydrogen hydrogen का जुड़ना भी क्या कहलाता है reduction तो जो CL बाहर निकला उसकी जगह पर कोन आ गया एक hydrogen बच्चा है उस hydrogen के पास कौन जाएगा CL क्या बना लेगा HCl ठीक है न तो को प्रोड़क्ट तो क्या बन गया HCl और मेन प्रोड़क्ट क्या होगा हमारा देखिए CS3 C double bond O CL तो गया इसकी जिगर पे कौन आया H अरे ये तो LD8 बन गया क्या बना LD8 तो यहां पर प्रोड़क्ट क्या होगा हमारा CS3 C double bond O H plus HCl किसका formation हो गया acetaldehyde का क्या बना यहां पर acetaldehyde प्रोड़क्ट क्या है acetaldehyde इस reaction में पेलेडियम कौन है reducing agent reducing agent यानि कि अपचायक palladium क्या है अपचायक जबकि बेरियम सलफेट क्या है poison poison विश आप कहेंगे यह विश क्या होता है देखिए अगर इस reaction में बेरियम सलफेट काम में नहीं लिया जाता तो यहां पर पहले LD8 का निर्वान होता LD8 फिर से hydrogen के साथ palladium की उपस्तिती में किरिया करके और क्या बना लेता CH3 CH2 OH यानि alcohol का निर्मान कर लेता किसका निर्मान कर लेता alcohol का निर्मान कर लेता कब जब आप इस reaction में barium sulfate काम में नहीं लेते यानि reaction आगे चली जाती अब इसी reaction को रोकने के लिए क्या काम में लिया गया barium sulfate किसको रोकने के लिए reaction को आगे जाने से रोकने के लिए और रोकने के लिए काम में ले रहे है इसी लिए इसको क्या कहा गया पोईजन विश तो barium sulfate का इस reaction में क्या काम है barium sulfate इस अभी किरिया में विश का काम करता है जिससे ये reaction aldehyde पे रुक जाती है aldehyde आगे alcoholों में अपचाईत नहीं होती है उसके लिए क्या काम में लिया आपने barium sulfate केवल palladium लेते क्या बनता alcohol साथ में barium sulfate ले लिया reaction कहां पे रोकेंगे aldehyde पे इस reaction से क्या कर सकते हो आप जो आपका acid chloride है उससे आप aldehyde बना सकते हो आगे aldehyde alcohol में आपचाईत नहीं होगा क्योंकि barium sulfate यहाँ पे विस्का poison का काम करेगा इसमें aliphatic भी बना सकते हैं और aromatic compound भी form किये जा सकते हैं aromatic compound कैसे form कर सकते हैं देखो aromatic aldehyde बनाने के लिए भाई reactant भी क्या होगा aromatic होगा ठीक है क्या ले लिए आपने benzoial chloride same reaction कोई difference नहीं है क्या product different आएगा reason जैसा reactant वैसा ही आपको product form होगा देखेगा C double bond O हाँ जी same process होगी C L की जिए को न आ जाएगा hydrogen HCL क्या बन गया benzoialdihyde benzoialdi benzoialdihyde किसका निर्माण हो गया benzoialdihyde का यहाँ पे formation हो गया this is a rojanmond reaction यहाँ पे भी देखिए आगे किसमें reduce हो जाता alcohol में benzoial alcohol का निर्माण हो जाता कब जब आप barium sulfate काम में नहीं लेते पर barium sulfate नहीं अपना काम किया किसका पोईजन का विसका और आपको benzoialdihyde प्राप्त होता है तो यह है आपका rosenmond up chain ठीक है आगे क्या इस रोजन्मूंड up chain से फोर्मेलडी हैड का निर्माण किया जा सकता है तो चलिए बात करते हैं रोजन्मूंड up chain से पोर्मेलडी हैड फोर्म किया जा सकता है देखते हैं देखिए, फॉर्मल्डियेड बनाने के लिए रियक्टेंट क्या लेंगे हम मैथे नोयल कलूराइड मैथे नोयल कलूराइड ठीक है, सेम हीर रिड़क्षन करवाएंगे किस से पैलाइडियम और बेरियम सलफेट से क्या करेगा अपने सीख रखा है H प्लस HCl, ये क्या फॉर्म हो गया फॉर्म मैल्डी हाइड ठीक है, चलो, आप कहोगे फॉर्मल्डी हाइड बन गया, सर बहुत बढ़िया बना, हमने सीख लिया बना दिया, बट इस फॉर्मल्डी हाइड को हम यह आपे बोर्ड पे तो बना सकते हैं, पर प्रैक्टिकली नहीं बना सकते हैं, क्यों नहीं बना सकते हैं, और यह स्थाई नहीं है तो ऐस्थाई योगिक से आपका formaldead form करना संभव नहीं है ऐस्थाई का मतलब क्या होता है इस form में रहता ही नहीं है तो जब आपको acid chloride प्राप्ती नहीं हो रहा है तो उससे आप formaldead कैसे form कर सकते हो यह आइस्थाई है आपको प्राप्त नहीं हो रहा है तो यह प्राप्त ही नहीं हो रहा है तो आप अपचेन किसका करोगे और अगर इसका अपचेन नहीं होगा तो आपको formaldehyde यहां पर प्राप्त नहीं होगा यानि यह है reaction नहीं होती है तो कहने का मतलब क्या है इस reaction में क्य होगा रोजन मुंड अपचेन से आप formaldehyde का निर्माण नहीं कर सकते हैं क्योंकि methionoyl chloride अस्थाई होता है unstable होता है तो रोजन मुंड अपचेन में तीन चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है acid chloride से aldehyde form किया जाता है reducing agent लेते हैं palladium और barium sulfate palladium के साथ barium sulfate क्यों लेते हैं क्योंकि barium sulfate aldehyde को आगे alcohol में reduce होने से रोकता है दो चीज़ तीसरी क्या इस reaction से formaldehyde form कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं क्योंकि methanol chloride room temperature पर unstable होता है ये तीन चीज़ें आपको इसके बारे में ध्यान में रखनी है तो यह था हमारा first method केवल aldehyde बनाने के लिए जो की था rosen moond reduction आगे हम बात करते हैं next method की केवल aldehyde बनाने के लिए next method है हमारा stiffen reaction इस्टीफन रियक्षन इस्टीफन रियक्षन इस्टीफन रियक्षन इस्टीफन अभिक्रिया partial reduction अनशिक अप्चें होता है इसा भिक्रिया में किसका इस्टीफन रियक्षन मी एलकेन साइन आइड या इस्टीफन रियक्षन इस्टीफन में एलकिल साइनाइड या एलकेन साइनाइड का अप्चेन SNCL2 वे HCL से करवाते हैं एलकेन नाइट्राइल एलकेन नाइट्राइल और इसका अप्चेन किससे कराते हैं SNCL2 और HCL से प्राड़क्ट बनता है LD mean और इस LD mean का जब जल अप गटन करवाते हैं तो प्राड़क्ट मिलता है LD हाइड और साथ में NH3 ये क्या है LD mean ये क्या बन गया LD हाइड ठीक है और यहाँ पे बना NH3 इस रियक्षन में प्रियुक्त HCL से क्रिया करता है ये देखें NH3 क्या है शार है HCL क्या है अमल है तो NH3 HCL से क्रिया करके प्राड़क्ट बनाता है NH4 CL Ammonium chloride इस इस स्टीफन रियक्षन तो स्टीफन रियक्षन में हम क्या कह सकते हैं एलकेन नाइट्राइल या एलकिल साइनाइड का अपचेन जब एसंट CL अल्टूर एक्षिल से करवाया जाता है तब LD mean का निर्मान होता है LD mean का जल अपगटन करवाने पर LD head प्राप्त होते हैं इस रियक्षन को स्टीफन रियक्षन कहते हैं मिन्स स्टीफन रियक्षन किस की विधी है LD head बनाने की विधी है किस से बनाते हैं LDHID? नाइट्राइल से बनाते है LDHID क्या directly नाइट्राइल LDHID में reduce हो जाता है? नहीं, पहले क्या बनता है? LDMIN LDMIN का क्या करवाते हैं? जल अपगटन तो यह है आपकी stiffen reaction इस stiffen reaction से भी आप elephatic और aromatic दोनों परकार के LDHID यहाँ पर form कर सकते हैं LDHID भी बना सकते हैं और aromatic कैसे? अगर आप R लोगे जैसे CS3 ले लिया मैथिल ले लिया, एथिल ले लिया तो क्या बनेगा? अलिफेटिक LDHID बनेगा एसिट LDHID बन जाएगा उसके उचतर प्रोपेनिल बन जाएगा इस तरह का LDHID बनेगा और अगर यहाँ पर आप benzene ring ले लेंगे तो aromatic LDHID का formation होगा ठीक है? अब देखिए 12th class में आपको direct mechanism exam में नहीं पूछी जाएगी 12th class में आपको केवल reaction पूछी जाएगी direct stiffen reaction क्या है? पूछ सकता है? आपको इस तरह से nitrile लिख दे, reaction पे उपर यहाँ पे SNCL to HCL, नीचे H2O लिख दे यानि ऐसे reaction दे आपको R, C, N उपर लिख दिया SNCL to HCL नीचे लिख दिया water और यहाँ पे दे दिया आपको A को पहचानी है तो यहाँ पे आपको देखके पता लगाना है तो कौन सी reaction है? Stephen reaction है तीनों यहाँ पे साथ मीं दे दियेगे ये भी ये भी तो final product यहाँ पे A क्या लिखोगे? LDH अगर यहाँ पे S2O नहीं लिखता तो क्या लिखते? LDM S2 लिखते हैं क्या लिखोगे? LDH यूँ पूछ सकता है? ठेक है न? तो reaction Stephen नाम दे के पूछ सकता है इस तरह से आपसे reaction पूछ सकता है ध्यान में रखिएगा बट इस reaction की आपसे mechanism 12th boards में नहीं पूछी जाएगी बट आपके किस परकार से LDH फोर्म होता है और आपके ahead आगे जब आप त्यारी करें आपके काम में आए इसलिए मैं आपको इसकी mechanism बता रहा हूँ तो आप इसको write down कर ले boards में ये mechanism नहीं पूछी जाएगी mechanism क्या है देखते हैं Stephen reaction की mechanism बात करते हैं देखिएगा mechanism क्रिया भी थी क्या क्या होता है सबसे पहले हमने ले रखा है SNCL2 SNCL2 HCL के साथ reaction करता है और बना लेता है SNCL4 plus H plus ठीक है अब इस reaction को balance कर देते हैं 2 और ये 2 H plus इस reaction में वास्तव में हुआ क्या है SN यहाँ पे देखिए SN तिन कितने क्लोरिनों से जुड़ा हुआ है 2 से एक क्लोरिन का oxidation number माइनस का 1 दो क्लोरिनों का माइनस का 2 ये क्या है neutral यानि तिन क्या रहा होगा प्लस का 2 SN2 plus आगे चलिए क्या बना रहा है SNCL4 1 क्लोरिन पे माइनस का 1 तो 4 पे कितना माइनस का 4 नूट्रल है तो टिन क्या रहा होगा SN4 plus SN2 plus से टिन SN4 plus कैसे बनाए क्या करे 2 इलेक्ट्रोन त्याग दे भई SN2 plus 2 इलेक्ट्रोन त्यागेगा तब भी तो SN4 plus बनेगा न ये दो इलेक्ट्रोन चाग दिये, अभी देखे, हमने क्या ले रखा है, अल्डिहाइड, सोरि नाइट्राइल, एल्के नाइट्राइल ले रखा, अल्डिहाइड तो बनाएंगे हम इस रेक्शन में, कार्बन और नाइट्रोजन में किसकी इलेक्ट्रो नेग्रिटीविटी अधीक है आप कहेंगे सर नाइट्रोजन की तो नाइट्रोजन की एलेक्ट्रो नेगिटिविटी एधीक होने के कारण इस पूरे की पूरे पाइबोर्ड को को ले गया नाइट्रोजन क्या बनेगा आर सी सी के घटा डल गया अब देखें ये जो दो इलेक्ट्रोन हमें प्राप्त हुए है इलेक्ट्रोन पे कौन सा चार्ज है नेगेटिव कार्बन के पास जाएगा नैट्रोजन के पास दो इलेक्ट्रोन किसके पास जाएगे कार्बन के पास एक तो इसके प्लस की क्षति पूर्ती कर देगा और एक अतिरिक इलेक्ट्रोन यहाँ पे आ जाएगा मिन्स हम क्या बनाएंगे यहाँ पे R, C, N भी नेगेटिव और कार्बन भी नेगेटिव अब क्या प्राप्त हुए थे? एच प्लस एच प्लस यहाँ पर जब जाएंगे तो एच प्लस कार्बन का नेगेटिव और टाइटिव का नेगेटिव दोनों के पास क्या होगा? एक एक हाइड्रोजन चला जाएगा और क्या लिख देंगे R, C, H, डबल बॉन्ड, N, H यही बनेगा न, इसको क्या कहेंगे? LD mean, क्या बन गई? LD mean अभी देखिए, LD mean का हम कराएंगे हाइड्रोलाइसिस, जलब गटन LD mean का क्या करवा रहे हैं? जलब गटन, देखिएगा बही, अगर यह बन तूटता है तो कार्बन पे क्या आएगा? पोजिटिव, नेट्रोजन पे क्या आएगा? नेगेटिव, रिजन आपको पता है इलेक्ट्रो नेगेटिविटी, डिफरेंस के कारण कारवन पे पोजिटिव, नेट्रोजन पे नेगेटिव, जलब गटन का मतलब H प्लस और OH माइनस कहाँ OH माइनस जुड़ेगा, कहाँ H प्लस जुड़ेगा, देख लीजिए, कारवन पे क्या जुड़ेगा? OH माइनस जाएगा नेटर्ण पर कौन जाएगा H प्लस तो हम क्या लिखें इसे R CH O H N H और ये गया H नेटर्ण पर कौन गया H R CH OH N H ये वाला H ठेक है अब देखिए NH2 एक Well Living Group होता है एक छोड़ कर जाने वाला समू होता है NH2 माइनस तो NH2 माइनस यहां से बाहर निकलेगा कैसे निकलेगा इस पूरे इलेक्टर्ण को अपने साथ ले जाएगा अब इलेक्टर्ण को तो साथ में ले गया पर ऐसा करने से Carbon के क्या हो गया गाटा हो गया उसके जो 4 बंद पूरे थे वो कम हो गया तो अब Carbon के जब गाटा हुआ तो यह हाईडोजन कहता है कि Carbon भया आपको चिन्ता करने की जूरत नहीं है मैं H प्लस के रूप में निकल जाऊंगा मेरा bond यहीं छोड़ जाओंगा उसे आप यूज कर लेना तो यह bond carbon पे गया तो यह bond कहां जाएगा carbon और oxygen के बीच में देखिएगा R, C, H, O, H, N, H, H यह condition है यह bond टूटा पूरा nitrogen ले गया nitrogen पे क्या आया माइनस यह bond टूटा पूरा का पूरा bond किस ने ले लिया oxygen ने H पे क्या आया प्लस oxygen का negative यहाँ पे क्या करेगा bond बना लेगा H पे प्लस है nitrogen पे माइनस है क्या बना लेगा NH3 final product क्या होगा aldehyde और ammonia final product यहाँ पे क्या obtain कर रहे हैं aldehyde और ammonia means product बनेगा आपका aldehyde और साथ में NH3 aldehyde और ammonia ओके ammonia लुई सक्षार है reaction में हमने HCl यूज करा है तो ammonia और HCl reaction करके क्या बना लेंगे NH4Cl साइनाइड एलकेन नाइट्राइल एलकेन नाइट्राइल में पुरा का पुरा पुरा पाई बोंड को ले गया nitrogen nitrogen और carbon के बीच में क्या आ गया बचा double bond nitrogen पे negative दो electron यह वाले कहां पे गई इस carbon पे carbon पे भी क्या आ गया negative 2H plus दोनों के पास एक एक हच चला गया क्या बना अल्डीमीन का जलब गटन करवाया बोंड टूटा carbon पे OH एन पे अच अब इस वाले पूरे बोंड को कौन ले गया nitrogen NH2- के रूप में बाहर निकलना चाहता है तो यहां पे carbon oxygen और hydrogen के बीच वाला बोंड कहां चला गया carbon और oxygen के बीच में तो यह है इस्टीफन reaction की mechanism इस परकार से आपका product form होता है इस्टीफन reaction में ठीक है यानि LKN NITRILE से LDHID बनाने के लिए इस्टीफन reaction काम में लिए जाती है पहले reaction करवाईए SNCL 2-HCL से LDMINE बनाईए LDMINE का hydrolysis करवाईए और LDHID प्राप्त कर लीजिए तो इस परकार से हम यहाँ पे इस्टीफन reaction से LDHID फोर्म कर सकते हैं रोजन मून reaction से LDHID फोर्म कर सकते हैं तो यहाँ पे दो reaction हमें प्राप्त हुई फर्स्ट इस दा रोजन मून रिड़क्शन और सेकेंड इस्टीफन reaction अभी हम बात करते हैं केवल केटोन बनाने की reactions के बारे में हम बात करेंगे फ्रॉम एसिटो एसिटिक एस्टर एसिटो एसिटिक एस्टर से हम यहाँ पे किटोन का फॉर्मेशन करेंगे एसिटो एसिटिक एस्टर क्या होता है एसिटो एसिटिक एस्टर देखेगा CS3, C double bond O, CH2, C double bond O, O, C2, H5 यह है एसिटो एसिटिक एस्टर एसिटो एसिटिक एस्टर क्यों है देखेगे यह ग्रूप एसिटो इतना ग्रूप एसिटो यह एसिटिक अगर ही CS3, CO हता तो क्या बोलते है एसिटिक एसिटो एसिटिक और यहाँ पर C double bond O, O किस से जुड़ा हुआ है आगे कोन है एलकिल ग्रूप तो इसको क्या कहे दिया एस्टर एसिटो एसिटिक एस्टर एसिटो एसिटिक एस्टर इसका हम क्षारिये जल अपगटन करवाएंगे कैसा जल अपगटन किस परकार से देखिएगा यहाँ पर एक वाटर का मॉलिक्यूल और यह है दूसरे वाटर का मॉलिक्यूल और यह इस परकार से तूटता है ठीक है अभी देखिएगा CS3, C double bond O, CH2, CH2 अल्रेडी है यहाँ पर क्या है हाइड्रोजन तो यह है हाइड्रोजन जब यहाँ आएगा क्या लिखेंगे CS3, C double bond O, CS3 क्या बना, acetone, acetone बना, ठीक है यह है यहाँ यहाँ जएगा क्या बन जएगा, C2, H5, OH C2, H5, OH, क्या बना, इथेनोल, किसका formation हुआ, इथेनोल का, अभी यहाँ पर देखिए H कितने 2, H2, CO3, O कितने 3, तो प्रोड़क क्या बना, H2, CO3, H2, CO3 एक अमल है, के ओच एक शार है, तो H2, CO3 के ओच से किरिया करके क्या बना लेगा, K2, CO3 तो यह है, Aceto Acetic Aster का Ketonic जल अपगटन, जिससे कि आपको केवल Ketone प्राप्त होते हैं, Aceto Acetic Aster से, आप Ketone का निर्माण कर सकते हैं, इस परकार से, इसे ही, आप इस परकार से, हमारी बुक में में मेंशन है, आप अच्छे से याद रख सकते हैं, क्या करेंगे, Aceto Acetic Aster ले प्राप्त करिए, Ketone, ओके, और कैसे लिख सकते हैं, इस Reaction को, देखेगा, Vecalpik Method, इसी विधीकों में, दूसरे टाइप से शो कर रहा हूँ आपके सामने, देखो, सबसे पहले क्या लेंगे, Aceto Acetic Acetic Aster, ठीक है, इसकी Reaction किसके साथ करवाईएगा, Water के साथ में, Water के साथ इसकी Reaction कर रही है, कैसे लिख देंगे, H, O, H, O पे क्या आएगा, Minus, H पे Plus, यहाँ पे Minus, यह पे Plus, तो यहाँ पे कौन चला जाएगा, H+, क्या लिखेंगे, CS3, C double bond O, CH2, C double bond O, O, H, हाँ जी, पहले यहाँ पे कौन था, Alkyl Group था, अब कौन आ गया, H, तो यानि, Aster से क्या form हो गया, Carboxylic Acid, किसका formation हो गया, Carboxylic Amyl का, और साथ में क्या बना, C2, H5, O, H, ठीक है, पहला step, अब देखिए, Next क्या होगा, जो Carboxylic Acid form हुआ है, CS3, C double bond O, CH2, CO, O, H, आप इसे heat दीजिए, आप इसे गरम करिए, और जब आप इसे गरम करेंगे, तो यहाँ से बाहर क्या निकल जाएगी, CO2, क्या release हो जाएगी, बाहर, CO2 यहाँ से बाहर release हो जाएगी, और, CS3, C double bond O, CH3, CS3, C double bond O, CS3, बाहर क्या निकल गई, CO2, और यही CO2, के ओच के साथ क्रिया करके, क्या बना करेंगे, K2, CO3, तो यहाँ पर इस परकार से आप इस reaction को लिख सकते हैं, Aster का hydrolysis करवाया, hydrolysis करवाया क्या बनाया, carboxylic acid, carboxylic acid को heat दी, heat दी बाहर क्या निकल गया, CO2, final product आपका, acetone, Aceto, Acetic, Aster, इस reaction के बारे में एक बात आप ध्यान रखिएगा, कि यहाँ पर जुरूरी निया, आप Aceto, Acetic, Aster रे ले, आप इसका derivative भी ले सकते हैं, आप इसका वित्वग, प्यूत्वपन भी, इस reaction में, यहाँ पर काम में आप ले सकते हैं, ठीक बात है, तो यहाँ पर आप किटोन फोर्म करने के लिए Aceto, Acetic, Aster काम में ले सकते हैं, इस परकार से हमने देखा, LDH बनाने के लिए, स्टीफन और रोजनमून रियक्शन काम में लेते हैं, और किटोन बनाने के लिए, Aceto, Acetic, Aster का शारी है, Hydrolysis, जलब, घटन करवाते हैं, हीट देते हैं, रिजल्ट रहिए, स्वस्त रहिए, wish you all the best, thank you very much, मिलेंगे अगली क्लास में